Hello friends, welcome to my channel. Last video में मैंने 12 Bipartite pay स्केल के बारे में बताया था, जहाँ पे मैंने क्लरिकल का Bipartite pay स्केल क्या होगा उसके बारे में बताया था। जो लोग मिस कर गया है मेरे चैनल में जाके देख सकता है। Based on the basic pay कितना इंक्रीमेंट हुआ है और थ्री परसेंट लोड फैक्टर को पकड़ के। तो यहाँ पे सब स्टाफ का कितना इंक्रीमेंट होगा, देखिए सब स्टाफ का जो basic pay as per eleven bipartite settlement है, वहाँ पे बेसिक पे है फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो अभी ट्वेल्व Bipartite सेटलमेंट के अंदर अगर थ्री परसेंट लोड फैक्टर को हम लोग इंक्लूड करते हैं तो वहाँ पे सीधा सीधा कैलकुलेशंस आएगा 19,470। ये न्यू बेसिक पे है, स्टार्टिंग जो सब स्टाफ है। तो यहाँ पे लिस्ट दिया हुआ है जिसका जो भी बेसिक पे इलेवन Bipartite सेटलमेंट मतलब पहले जो था और क्या होने वाला है वो देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल देखिए यहाँ पे फिफ्थ नंबर पे है जिसका बेसिक पे 16,500 है, उसका हो जाएगा twenty two thousand one hundred fifty rupees। तो लगभग यहाँ पे पाँच हज़ार आप कह सकते हैं पाँच हज़ार साढ़े पाँच हज़ार का इंक्रीमेंट हुआ है। तो बहुत ही अच्छा सेटलमेंट हुआ है। सेवनटीन परसेंट पे स्लिप में कॉस्ट में इंक्रीज हुआ है, थ्री परसेंट लोड फैक्टर पिछला जो इलेवन Bipartite सेटलमेंट था उससे ज़्यादा ही हुआ है। एरियर भी अकॉर्डिंगली मिल जाएगा। तो यहाँ पे बहुत सारा बेसिक जो पे है, बेसिक पे उसके साथ आप देख लीजिए आपका जो भी बेसिक पे है उसको कंपेयर करके आप देख सकते हैं कितना बड़ा है। तो बहुत सारा यहाँ पे देखिए फिफ्टीन सिक्सटीन नंबर में भी देख सकते हैं ट्वेंटी फोर थाउजेंड के करीब जिसका है उसका थर्टी टू थाउजेंड के करीब हो जाएगा। तो मैक्सिमम ट्वेंटी तक ये होता है, मैक्सिमम ट्वेंटी मतलब before stagnant increment twenty eight thousand one hundred forty one hundred forty five जिसका है thirty seven thousand seven hundred eighty five, लगभग नाइन थाउजेंड इंक्रीमेंट हो जाएगा। उसके बाद स्टैगनेंट इंक्रीमेंट होता है, तो बहुत सारा स्टेज है स्टैगनेंट का। देखिए one two three four five six seven eight nine, तो नाइन स्टैगनेंट इंक्रीमेंट है। वहाँ पे लास्ट में स्टैगनेंट इंक्रीमेंट के लास्ट जो होता है thirty seven thousand one hundred forty five, ये इलेवन Bipartite सेटलमेंट में जो था वो अगर ट्वेल्व Bipartite सेटलमेंट में कंपेयर करेंगे तो forty nine thousand eight hundred forty five, तो लगभग यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड के करीब, मोर देन ट्वेल्व थाउजेंड के करीब इंक्रीमेंट हुआ है। तो this are the expected pay scale for twelve bipartite settlement for sub staff, मतलब ये बेसिक पे मैंने बताया, उसके साथ भी और भी बहुत सारा ऐड होके सैलरी अच्छा खासा बढ़ेगा। So friends, hope you like the video, and if you like the video then don't forget to subscribe my channel, like, share and comment. Thank you.